Hello students, welcome back to CBSE corner. आज हम बात करने वाले हैं लाइट चैप्टर के MCQs के बारे में। इंपॉर्टेंट है, इससे क्या होगा कि आपका एक रिवीजन हो जाएगा, पूरा रिकैप मिल जाएगा आपको इस चैप्टर के बारे में। स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। Which one, which of the following can make a parallel beam of light when light from a point source is incident on it. जब भी हम कॉनकेव मिरर या फिर कॉन्वेक्स लेंस के अंदर फोकस पे किसी ऑब्जेक्ट को रखते हैं तो वो हमेशा क्या होता है कि इन्फिनिटी पे अपनी इमेज बनाता है, तो पैरेलल लाइंस वहां से जाती है। So we can say that concave mirror as well as convex lens. मैं आप लोगों को बता दूं, अगर कॉनकेव मिरर की सारी प्रॉपर्टीज आपको पता है तो आपको कॉन्वेक्स लेंस की भी पता है, क्योंकि concave mirror and convex lens same तरीके से इमेजेस बनाते हैं। Under which of the following conditions a concave mirror can form a real image larger than the object? जब भी हमारा ऑब्जेक्ट कॉनकेव मिरर में सी से आगे आ जाता है, मतलब सी के आगे आ जाता है, सी और एफ के बीच में, तभी हमेशा वो बड़ी इमेज बनाता है। तो हमारे पास होता क्या है कि ये हमारा है कॉनकेव मिरर और ये हमारा है आपका principal axis. This is focus, this is C, this is infinity. Infinity और सी तक जब आएंगे तो इन्फिनिटी पे जब हम रहेंगे तो इमेज बनेगी फोकस पे, और यहाँ कहीं बीच में होंगे तो यहाँ बीच में इमेज आएगी, सी पे आ जाएंगे तो ऑब्जेक्ट सी पे इमेज बन जाएगी, और जैसे ही हम ऑब्जेक्ट को सी से आगे लाएंगे तो इमेज बनेगी सी के पीछे, जो कि बड़ी बननी शुरू हो जाएगी ऑब्जेक्ट से। सी पे बराबर हो जाती है, सी से जैसे ही पीछे इमेज बनेगी यहाँ वो बड़ी बननी शुरू हो जाती है, इन्वर्टेड होती है, रियल रहती है। तो दिस इज द कंडीशन। तो हम कह सकते हैं कि वो फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में होनी चाहिए, यहाँ होना चाहिए object. So option C is correct when object is placed between the focus and centre of curvature. This figure shows a ray of light as it travels from medium A to medium B. आंख बंद करके बच्चे क्या सोचते हैं, इधर से आएगी रे, हमेशा इधर से रे आएगी। उनको एक आ, मतलब ना उन्होंने सोच लिया, अपने माइंड मेकअप करके बैठे हैं सब बच्चे कि रे हमेशा इधर से आती है, जबकि क्वेश्चन में वो इधर से दे देता है रे आने हुए, और हम सब कुछ इधर से कंसिडर करके क्वेश्चन गलत करके आ जाते हैं, फिर बोलते हैं गलत कैसे हो गया। See, first of all you have to be serious about कि आपकी रे ऑफ लाइट किधर से आ रही है, वो एरो का साइन कहाँ पर है, वो आपको बहुत सीरियसली देखना है। तो इधर से आ रही है, so we can say that ray of light जो है वो मीडियम ए से मीडियम बी में जा रही है। अब हमारे पास दूसरी चीज होती है कि जो ये होती है आपकी नॉर्मल, तो नॉर्मल और रे ऑफ इंसिडेंस, जो इंसिडेंट रे आ रही है, इन दोनों के जो बीच का एंगल होता है ना, दिस इज एंगल आई। यहाँ वाला एंगल को आई मत ले लेना, थर्टी आई नहीं होता है। और इधर भी ऐसे ये आर होगा, इसको नहीं लेना है। सो, अब आपसे कह रहा है कि refractive index of medium B, medium B का refractive index with relative to medium A, so that will be sine I upon sine R, sine I divided by sine R, ये निकालना है। तो साइन आई है आपका 60 degree divided by sine R है आपका 45 डिग्री, साइन 60 होता है root three by two and divided by sine 45 होता है वन बाई रूट टू। ये इसके साथ मल्टीप्लाइड में जाएगा और ये इसके साथ जाएगा, it will be root three into root two divided by two. तो 2 अब ये ऑप्शन में नहीं है, कहीं भी root six by root two नहीं है, मतलब टू नहीं है, तो इसको क्या करेंगे, 2 को स्प्लिट कर लेंगे root two into root two में, और रूट टू से रूट टू कैंसिल हो जाएगा, तो root three by root two option है आपका आंसर आ जाएगा। इस तरीके से करना है। इसमें दो बातों को आपको बहुत, अ, सीरियसली ऑब्जर्व करना है, किधर से रे आ रही है और कौन सा एंगल नॉर्मल के साथ बन रहा है, वही एंगल लेने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि मीडियम ए से एक रे ऑफ लाइट जाती है मीडियम बी में। अब हम देख रहे हैं कि जैसे ये रे आई थी तो ये ऐसे जानी चाहिए थी और ये बेंड हो गई किधर, नॉर्मल की तरफ। दिस इज नॉर्मल, नॉर्मल की तरफ बेंड हो गई, इतना इधर इतना बेंड हो गया। तो इसका मतलब है कि मीडियम बी जो है वो डेंसर मीडियम है। तो डेंसर मीडियम में जब रेयरर से डेंसर में जाती है तो इट बेंड्स टुवर्ड्स नॉर्मल, तो नॉर्मल की तरफ बेंड हुई है तो मीडियम बी इज डेंसर। और जब मीडियम बी डेंसर होता है तो इन दोनों का रेशियो देखिए आप क्या कह रहे हैं, medium A relative to medium B, medium A की वैल्यू मीडियम बी से ज़्यादा है या कम है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाली, तो ये रेयरर है, रेयरर है तो इसकी छोटी वैल्यू होगी, ऊपर छोटी वैल्यू और नीचे बड़ी वैल्यू होती है, तो लेस देन 1 आंसर आता है, तो it will be less than unity, less than unity will be your answer. Beam of light are incident through the holes A and B. देखिए जब भी पैरेलल लाइन इंसिडेंट होती है और पैरेलल ही एमर्ज होती है, लेकिन उनके पाथ में थोड़ा सा डेविएशन आ जाता है, मतलब वो अपनी, अ, पर्टिकुलर प्लेस से डिस्प्लेस हो जाती है, उसको कहते हैं लेटरल डिस्प्लेसमेंट। तो लेटरल डिस्प्लेसमेंट के साथ जब भी रे ऑफ लाइट पास होती है लेटरल डिस्प्लेसमेंट के साथ और पैरेलल ही जाती है, तब हमेशा वो रेक्टेंगुलर ग्लास स्लैब से पास होती है। तो it means option is your correct answer. जैसे हमने देखा था ग्लास स्लैब वाला एक एग्जांपल, उसमें एक रे ऑफ लाइट जैसे ऐसे आ रही है, तो ये ग्लास स्लैब है, तो ये ऐसे ना जाके थोड़ा सा ऐसे बेंड हो जाएगी और फिर यहाँ से जब बाहर निकलेगी तो फिर ये ऐसे आ जाएगी। ये कैसे जानी चाहिए थी, ऐसे, और ये गई कैसे है। तो हम देख रहे हैं कि जो एमरजेंट रे है ये वाली जो निकली है और जैसे वो जानी चाहिए थी उन दोनों, वो दोनों पैरेलल होती है और उनमें कुछ गैप आ जाता है। वही चीज़ हमें यहाँ देखने के लिए मिली है, इसलिए हम कहेंगे कि ग्लास स्लैब से पास हुई है।
Beam of light is incident, देखिए ये नंबर टेन यहाँ पर है और नंबर टेन यहाँ नीचे है, तो यहाँ से ऐसे गया है और ये ऐसे तभी जाता है जब वो आपका पास होता है कॉन्वेक्स लेंस से। तो इसका मतलब ये कॉन्वेक्स लेंस है, कॉन्वेक्स लेंस है, और इधर वाला जैसे ये जाएगा तो ये ऐसे पास हो जाएगा, ये यहाँ से आएगा तो ये यहाँ चला जाएगा, ये यहाँ से आएगा तो ये यहाँ चला जाएगा, लाइक this ये ऐसे ऐसे बनता जाएगा। तो इस तरह की जो इमेजेस बनती हैं वो इमेजेस हमारी बनती है कॉन्वेक्स लेंस से। तो बॉक्स के अंदर जो है वो हमारा कॉन्वेक्स लेंस है। तो option D is your correct answer. Which of the following statement is true? A convex lens has four diopter power having a focal length point two five meter. First thing, आप लोग यहाँ देखेंगे four point two five, four point two five, four point two five, four point two five. It means आपको यहाँ जो फोकल लेंथ और पावर दिया है उन दोनों में कोई फॉर्मूला लगा के इनको कैलकुलेट नहीं करना है, क्योंकि सब में सेम वैल्यू दी है तो कैलकुलेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है। द रिक्वायरमेंट इज कि साइंस जो पॉजिटिव है नेगेटिव है उससे पता चलेगा कि हम सही कर रहे हैं कि गलत कर रहे हैं। कॉन्वेक्स लेंस जो होता है, कॉन्वेक्स लेंस में हमारा क्या होता है कि सारी इमेजेस, सारी इमेजेस इधर वाले फोकस से बनती है, तो राइट पे फोकस होता है, यहाँ फोकस होता है, राइट वाले फोकस से बनती है, तो इनकी फोकल लेंथ पॉजिटिव होती है, और फोकल लेंथ पॉजिटिव है तो पावर भी पॉजिटिव आएगी, क्योंकि power is equals to one upon F. तो एफ पॉजिटिव है तो पावर भी पॉजिटिव ही आने वाला है, और एफ नेगेटिव है तो पावर ऑटोमेटिकली नेगेटिव आएगा। तो कॉन्वेक्स लेंस में फोकल लेंथ भी पॉजिटिव होती है और पावर भी। यहाँ देखिए power positive, focal length positive, इसका मतलब है ये हमारा आंसर हो गया ए। बाकी मैं यहाँ देखें, अगर मैं ये मिस प्रिंट है, यहाँ कॉन्वेक्स है, कॉन्वेक्स लेंस की बात करूँ तो ये माइनस में पावर आ रही है, आ ही नहीं सकती। कॉन्केव, अ, लेंस की अगर मैं बात करता हूँ, यहाँ अगर हम जाते हैं तो उसकी जो नेगेटिव होती है उसका फोकस इधर होता है, तो उसकी पावर जो कि वो नेगेटिव आएगी क्योंकि उसकी फोकल लेंथ नेगेटिव होती है, जबकि यहाँ दोनों पॉजिटिव दे रखे हैं, ये भी नहीं हो सकता है। और यहाँ पावर तो माइनस दे दी है लेकिन फोकल लेंथ पॉजिटिव जो कि नेगेटिव होती है, तो ये ऑप्शन इसलिए गलत है। तो option A is your correct answer. Magnification produced by a rear view mirror fitted in vehicles, इसमें हमें देखना है मैग्निफिकेशन। What is magnification? तो मैग्निफिकेशन हमें ये बताता है कि आपकी इमेज बड़ी बनेगी कि छोटी बनेगी। अगर वन होता है तो सेम साइज बनता है, लेस देन वन होता है तो आपका बनता है, अ, लेस देन वन है तो आपका बनेगा छोटी image, and greater than one होगा तो बनेगा बड़ी इमेज। लेकिन हमारा रियर व्यू मिरर में हमेशा छोटी इमेज बनती है, तो हम कह सकते हैं कि उसका जो मैग्निफिकेशन है वो लेस देन वन होता है, तो that will be less than one. अब आप समझ गए होंगे कब इसको वन के इक्वल लेना है, कब वन के छोटा लेना है, कब वन के बड़ा लेना है।